हालो मेरा नाम अरुन कुमार है और मैं आज आप लोग को बता हुआ कि मिट्टियों के प्रकार मिट्टी कितने प्रकार के होती है और यह मिट्टी कहां कहां पही जाती है तो सबसे पहले इस्टार करते हैं कोशन आता है मिट्टी कितने प्रकार के होती है और यह मिट्टी कहा बात करें तो इह मिट्टी लगभक 24% हिस्से पर पाई जाती है भारत की सरबादिक महत्मूर्ण मिट्टी है यह मिट्टी नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी है इस मिट्टी में पोटास अधिक मात्रह में होती है नमर तो काली मिट्टी भारत के इस्तानिय मिट्टी में से काली मिट्टी सबसे अलग दिखाई देती है इससे रेगुर भी कहा जाता है इसमें नाइट्रोजन, पोटास, हिूमस की कमी होती है लेकिन पिराया इससे काली कपाज मिट्टी कहते हैं यह मिट्टी मुक्तना प्राइव में प्राचीन रवेदार और परिवर्तित चट्टानों के टूर फूर्ट से बनती है इस मिट्टी में कपाज ग्यों मोटे अनाज के लिए उपरोगत होती है नमबर चार लेटराइड मिट्टी लेटराइड मिट्टी कंद्रमाड ऐसे भागों में हुआ है जहां सुस्क अबमतर मौसम बारिव से होता है एह लेटराइड चट्टानों के टूर फूर्ट से बनती है नमर पाज मरुष्टिली मिट्टी एह मिट्टी कम बरसा वाले सुस्क शेत्रों में मिलती है यह मुक रूप में मरुष्टिली मैदानों में पाई जाती है इस मिट्टी में जुआर, बाजरा, रागी, तता तिल्हन की पैदावाज की जा सकती है नमर चे चारी मिट्टी उस प्रकार मिट्टी को कहते हैं जिसमें चार जुआ लवड विसेस मात्रा में पाई जाते हैं तो उसक जलवाईव बाले स्तानों में एह लवड श्रोत या भूरे स्रोत रंग के रूप में भूमी पर जबा हो जाता है इह भूमी पूंड तया अनुप जाव एवं उसर होती है नमर चार जैब मिट्टी इस मिट्टी में लगातार रसानों के छड़काव एवं रसानों के उर्वरों उर्वरकों की बढ़ती मांगने परियावनल को प्रिदूसित करने के साथ साथ मिट्टी की उर्वरा सक्ति को भी घटाया है इन रसानों के पिरवहाव सक्ति को भी घटाया है इन रसानों के पिरवहाव से मिट्टी को उर्वरकता प्रिदान करने वाले सूच मजीबों की संक्या में अत्यदिक कमी हो गई है नम्मर आठ बनिय मिट्टी बनिय मिट्टी परवतों के अपरदन और ब्रांस्पतियों के अफेसों से मरस्तुलिय मिट्टी व्यापक अपरदन से लवडिय मिट्टी उच्छों ज्वारों से मिर्दा का लवडिय होना बनिय मिट्टी यहां होती है